मैं आज भीना अंडो का केक बनाने वाली हूं बनाना केक जो खाने में काफी टेश्टी भी होगा और हेल्दी भी होगा बच्चों को आप सुबर के नास्ते में या टिफिन में किसी भी समय में या साम के नास्ते में आप कभी भी उन्हें बना कर दे सकती हैं ये काफी हेल्द बाना पैंकेक बनाने के लिए मैं वहलिज़ इस आटा में दो यहां कhuhक काटा करते इसखालेी है सकती है कि ग Tin Co द्वाल दो दो जोने दो ग्याम आण देला दो के मेदा दो ये simply करते हैं थोड़े से मावा है, खुवा, एक केला बनाना, वन टी स्पून बेकिंग पॉडर, इसके जगह आप खाने वाला सोडा भी ले सकती है, बेकिंग पॉडर भी ले सकती है, जो आपके पास अभी लेबल है, थोड़े से ड्रैफ फूट्स, काजू किसमिस बादाम, इसको छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ, हरी इलाइची, जीसे दर-दरा कूट करके ले ली हूँ, थोड़ा सा बटर, और हाफ कप दूद, अगर आव सकता होगी, तो थोड़े से दूद या पानी आप और ले सकती है, तो चेलिए सबसे पहले, एक स्मूथ बैटर बना लेते हैं, क चीनी, मावा, एक छोटा टुकड़ा बटर का और दूद, आधा दूद मिलाकर, एक स्मूथ बैटर तयार कर लेती हूँ, मिक्षी में, देखे, सारे चीजों को मिलाकर, एक स्मूथ बैटर तयार कर ली हूँ, अब एक बॉल में, एक बड़े वरतन में, गेम काटा, जो हाफ कपली थी, हाफ कटोरी ने थी, उसे, हाफ कटोरी मैदा, बेकिंग पॉडर एक छोटा चम्मच, ट्राइड फूट्स, छोटी इलाइची, इन सब को पहले अच्छे से मिला लेती हूं, इस तरह से, अब इसमें यह बैटर चुट तयार करके रखेंगे, इसे थोड़ा थोड़ा करके मिला देती हूं, इस तरह से फिटते भी जाएंगे, और एक इसका स्मूथ बैटर तयार कर लेंगे, ना इसका बैटर बहुत पदला होगा और ना ही काफी गाढ़ा होगा, इस तरह से बैटर चुट तयार करके दिखाती हूं, यह बाकी बैचे वे थोड़ा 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 दरके मिला दूंगे, और एक स्मूथ बैटर तयार कर लेती हूं, यह लेकिए, एक स्मूथ बैटर बना करके तयार कर लिए हैं, इतने ही दूद में अमाला बैटर बन के तयार होगा, अगर आपका उच्वरत पड़ी तो थोड़ा सा दूद या आप दूचमिस पानी भी डाल सकती हैं, आप चाह पाइसित को पसंद है, आप इसमें मिला सकती हैं, और मिला एक स्मूथ बैटर तयार कर सकती हैं, इसे ढखकर फांट मिने ट्रिश्ट के लिए छोड़ देती हूं, उसके बाद पैंकेक बनाऊंगी, दस मिनेट हो चुके हैं, बैटर हमारा पुली तरह से रेडि हो चुका है चलिए हम पैंकेक बनाते हैं पैंकेक बनाने के लिए एक दावा या फ्राई पेंट जो भी आपके पास अगर नॉन इस्टिक के अभी लेबल है तो ज्यादा अर्चे से उसमें पैंकेक बनकर तयार हो जाता है तब ही को पहने पूरी तर से गर्म कर लेंगे उसके उपर खोड अब गैस का फ्लेम बिलकुल लो कर देंगे ताकि तावा हमारा थोड़ा खंडा हो जाए बहुत गर्म तवे पर इसे हमें नहीं डालना है अब इसके उपर एक एक चम्मच बैटर कोई भी चम्मच आप ले सकती है इस तरह से डाल देती हूं अब जिस साइज का बनाना चाहें बना सकती है मैं एक साथ तीन चाहर इतने इसमें अटेंगे उतना मैं इसमें बना लूँगी इस तरह से डाल कर गैस का फ्रेम अब मेडियम करके इसको अच्छे से नीचे से हलका गोल्डन प्राउन होने तक पकाना है जब यह हलका फोल्डन प्राउन हो जाएगा तब इसको हम पल्टी करेंगे नीचे से लग रहा हलका फोल्डन प्राउन हो चुका है इससे अब दीरे दीरे करके पल्टी कर देंगे इस तरह से गैस का फ्रेम आप लोटू मीडियम रखिएगा इसी तरह से सारे पैंकेक को बना करके तैयार कर लोंगी हलका सा बटर या खी थोड़ा सा इसमें नारे से हलका डाल दोंगी ताकि दूनों तरप से यह अच्छे से पुरा बनकर तैयार हो जाएगा इस तरह से दुनों तरप से चेकर तैयार कर लेना है प्लीज आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए रखिए मेरे चैनल को जरूर से अच्छेए लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोनों तरफ से पैनकेक खलके गूल्डेन टॉन हो चुके हैं एक प्लेट में निकाल लेती हूं अगर आपके पास खोवा या मावा या लेवल नहीं है तो आपका अपनेश्ट मिल्क इसमें डाल सकती है या फिर क्यों दूद में भी आप इसको बना सकती है इस तरह से सारे पैनकेक को एक लेट में निकाल लेती हूं आता प्रून हो आप चाहिए अधिक थो दूब बड़े सा इसका इसका भी बिल्कुल लो कर देती हूं एक निकाल आपकी में या ना प्लाल भी बनाखकों बेंकर है जांगा को इसके लिए इक ही जगर थेटेटी brewing बैटे डाव दिए और इसे भी लोटों मीडियम गैस पे लुनों तरफ से हल्के गुल्डेन ब्राउन होने तक पका लेना है बड़े साइज वेला पैनकेक भी हमारा बनकर तयार हो गया है इसे भी प्लेट में निकाल देती हैं गैस प्लेम ओक कर दीए हमारा दोनों पैनकेक कितना अच्छा बनकर तयार हुआ है काफ़ी फलपी और सॉफ्ट है यह देखें बिल्कूल ही सॉफ्ट हमारा पैनकेक बना है प्लीज आप इस एक बर जुरूर बना के ट्राइ कीजिए बच्चों को बहुत पसंद आएगा आपको भी काफी पसंद आएगा यह हेल्दी के साथ साथ काफी टेश्टी नास्ता भी है धन्यवाद